भाई Chalu Appi का दूसरा व्लॉग आ गया है मुदाहा से, ठीक है ना। और भाई साहब दोनों शराफत के पुतले बन के कैसे कह रहे हैं, मतलब उसी टाइम ये दफीना वगैरह कर कर आए होंगे जो कि रिचुअल होते हैं, और कैसे दरवाजे के गेट पर ही खड़े होके जो है एक्टिंग कर रही है। ओ my God, ऐसे जैसे ये भोली भाली सी बनकर जब एन एफ इनकी एक्टिंग उतारते हैं ना, एग्जैक्टली लुकिंग लाइक बिल्कुल उसी की तरह ऐसे ही खड़ी हुई थी, भोली भाली चुन्नी मुन्नी गुड़िया बन के, जैसे इससे ज़्यादा कोई भोला भाला नहीं है। पूरे व्लॉग में खीकी खीकी पूरी रैंप वॉक और ना जाने क्या क्या करती घूम रही है। चलिए आपको बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें साथ ही साथ, जिससे कि मेरी जब video मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। ये तो आप सबको पता ही है कि Chalu Appi पहुँच गई है मुदाहा में। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुछ ट्रेजेडी हो गई है, जो कि सिर्फ कहने भर की ट्रेजेडी है। बाकी तो वो जो है बड़ी ही मौज मस्ती में अपने व्लॉग निकाल रही है, घूम रही है, फिर रही है, क्या क्या कर रही है। दोनों लड़कियों को साथ में लेकर आई है। भाई कंटेंट भी तो शूट करना है। क्यों? क्योंकि मैं अपने ऐसे वैसे रिश्तेदारों के लिए अपना नुकसान थोड़ी ना उठाऊंगी। हाँ, लेकिन उनके जो भी ट्रेजेडी हुई है उससे नोट ज़रूर छाप लूँगी, क्योंकि जैसे ही इसने व्लॉग डाला, इसका व्लॉग 40 नंबर पे trending कर रहा था और बहुत ही शराफत के साथ खड़ी हुई नज़र आ रही है। और ज़रा फ़नी के दांतों पर, फ़नी के फेस पर नज़र मारिए, एक स्क्रीनशॉट लगाया, ये यू कितने गंदे दांत हैं। अभी भी इसने गुटखा खाना बंद नहीं किया। और कैसे एक Chalu Appi खुद को इतनी चुई मुई गुड़िया स्वीट और अपने आप को बड़ी वो समझती हुई ना, प्रिंसेस समझती हुई, एक ऐसे लड़के से जिसका इस तरह से लुक है, जिसके इस तरह से गंदे दांत हैं, कैसे पसंद कर लिया और क्या पसंद आता है। हालांकि इन्होंने ये मेंशन नहीं करा पूरे व्लॉग में। मैं तो ये ध्यान से सुन रही थी कि ये बताएं, ये बताएं कि बाजी हर भी आ गई थी, क्योंकि भाई भांजी भांजे तो दिखाई दिए फनी के वहाँ पर, लेकिन इन्होंने एक बार भी ये नहीं बताया कि उन, पिछले व्लॉग में तो इन्होंने कहा था कि उनकी टिकट नहीं हुई थी, वो आ नहीं पाए हैं, परेशान हो रहे हैं, लेकिन ये नहीं बोला कि टिकट हो गई है, वो पहुँच गए थे, दफीने से पहले पहुँच गए थे, उनको मिट्टी मिल गई थी, नहीं मिली थी, ये कुछ भी मेंशन नहीं, मतलब ज़रूरी चीज़ मेंशन नहीं करा।
ये भी जता दिया है कि देखो कल रात से हम सो नहीं पाए, ये देख सकते हो आप हमारी आंखें कैसे हो रही है, ये भी नहीं सो पाई थी। और देखो भाई जिनके घर में मौत हुई है उनके घर में इतने दुनिया भर के काम होते हैं, लोगों का आना जाना लगा रहता है, बहुत सारे लोग, गर्मी है, पानी पत्ता पिलाना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है, लेकिन नहीं, Chalu Appi घर में आके सो गई।
क्यों? क्योंकि Chalu Appi को सख्त चिढ़ है बहन के नाम से।
वाह रे भाभी, कमाल है भाई। रमज़ान तो थे नहीं।
कि वहाँ आए गए अभी वो भी सब रमज़ान से होंगे तो कोई काम धाम नहीं है, जो जाके सो जाओ। भाई वहाँ पे पानी पत्ता पिलाना पड़ता है, खाने पीने को भी पूछना पड़ता है, लोग होते हैं वहाँ पे। ऐसा होता है जैसे किसी के यहाँ पे इस तरह से ऐसे कोई ट्रेजेडी इंतकाल हो जाता है तो उनके घर में ना बन के उनके कोई दूर के रिश्तेदार हों, अड़ोसी पड़ोसी जो है ना, वो नाश्ता पानी 2 से 3 दिन तक उनके यहाँ से प्रोवाइड होता है। उसके बाद जब भी फर्स्ट जुमेरात आ जाती है, मतलब आप लोग जुमेरात नहीं समझते, थर्सडे यानी कि जो भी आ जाता है वो जुमेरात का दिन होता है। उसी के बाद से हमारे यहाँ तो यही होता है, उसी के बाद से फिर उनके यहाँ पे पहला फातिहा लगता है और वो खाना जो है यहाँ से बनना शुरू हो जाता है, उनके नाम का अल्लाह नाम का खाना निकलता है, उनके नाम की फातिहा पढ़ी जाती है और उसके बाद से इनके यहाँ पे तवा चलना चालू हो जाता है, मतलब जिनके यहाँ पे इस तरह से फौत हुई होती है। इनके यहाँ का हिसाब किताब नहीं पता, लेकिन कुछ जगह पे ऐसा होता है तीजा होता है, यानी कि 3 दिन बाद ही, 3 दिन का शौक होता है, 3 दिन के बाद ही चालू हो जाता है। कुछ दिन के यहाँ 10वें दिन का होता है, कुछ दिन के यहाँ सात दिन का होता है। अब मुझे नहीं पता भाई इनके यहाँ पे क्या है कैसे है, लेकिन ये तो पहला ही दिन था जिस दिन ये पहुँचे थे, ये तो पहला ही दिन था। अब वो कह रहे थे ना कि दफीना वगैरह सब कर कर आ गए हैं और आके घर में सो गई। वारे chalu appi, मतलब कुछ तो, कुछ तो डिग्निटी रख भाई, कोई तो इंसानियत रख। वहाँ पे रुकना चाहिए था अपने ननद के साथ, कुछ एक दो चीज़ों में हाथ बटा लेती, आए गए को पानी वानी पिलवाने में हेल्प कर देती, पानी का प्रोविज़न, ये सब कुछ करना, ये सब कुछ बताओ। देखो गर्मी का कितना टाइम है, लोगों को ठंडा पानी चाहिए होता है, पब्लिक जमा होती है, वहाँ पढ़ना पढ़ाना होता है, वहाँ दुआएं होती हैं, वहाँ यासीन पढ़ाई जाती है, कलाम पाक पढ़ाए जाते हैं वहाँ पे ना, हर जगह पर वैसे होता है। तो जो ना छोटी छोटी सी गुठलियाँ होती है, जैसे इमली की गुठली हो गई, खजूर की गुठली हो गई, तो ये जो गुठलियाँ हैं ना वो गिनकर बहुत सारी जिनको पाक साफ करके एक कट्टे में भर दी जाती हैं, जो बहुत सारी लाखों की संख्या में होती है, तो वो पढ़ने के लिए दी जाती है हर जगह पे, और ख़ास तौर से गाँव वाले इलाके में। तो वहाँ पे बैठ के उनको दे दी जाती है कि लो ये तुम पढ़ो, क्योंकि जितना से ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा जाता है ना उतना ही मरने वाले को बहुत ज़्यादा सवाब लगता है, क्योंकि फिर वो मोहताज हो जाते हैं मरने के बाद, क्योंकि उनको तो वही क्या है, फिर वो मोहताज हो जाते हैं कि हमें कोई दूसरा ही पढ़कर हमें भेजे तो उससे हमें राहत मिलेगी, क्योंकि मरने वाला खुद अपने लिए नहीं पढ़ सकता, जीते ज़िंदगी आप अपने लिए पढ़ सकते हो, फिर चाहे कलमा हो, सूरह यासीन हो, चाहे कलमा हो, नमाज, जो भी कुछ है, जो भी तस्बियाँ हैं, ये कहते हैं ना कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा पढ़ा जाए उस टाइम पर जिस घर में मौत हुई हो, उतना ज़्यादा से ज़्यादा सवाब लगता है। तो इनको वहाँ पे रुकना चाहिए था, वहाँ लोगों से पढ़वाना चाहिए था। वो चिया जो चिया बोलते हैं, गुठली बोलते हैं, या भी जो भी आप बोलो कि वो जो है वहाँ पे आए, तस्बियाँ आती हैं, सिपारे आते हैं वहाँ से मस्जिद से, उनको बैठ के पढ़ाया जाता है। तो इन सब चीज़ों की देखभाल की जाती है, तो घर वाले ही तो देखते हैं, बैठ कर पढ़ते हैं। अब भाई एक बात बताओ, इसकी ननद वहाँ पे इन सब चीज़ों में बिजी थी, अपनी सास के पास बैठी होंगी, और वो भी भाई देखो उनके ससुर गुजरे हैं तो डेफिनेटली उनका भी दुख का ही हिसाब किताब होगा। तो ये जो पीहर वाले होते हैं ना, इसी तरह से काम आते हैं। तो तुमने अपनी भाभी का फ़र्ज़ वहाँ पे क्यों नहीं निभाया? वहाँ पे रुकना चाहिए था, घर आके सो गई। मतलब किसी की मौत ज़िंदगी से ज़्यादा तुम्हें अपने आराम की पड़ी है ना, ना भैया डार्क सर्कल ना हो जाए, ब्यूटी में कमी ना आ जाए, मुझे तो ये करना है। और अगले दिन भाग भी ली। जब आए हो इतना पैसा खर्च करके, टाइम निकाल कर, तो मतलब वहाँ से ये सोच कर आई थी कि मैं जा तो रही हूँ लेकिन वापस मैं फ़्लाइट से आऊँगी, यानी कि और भी ज़्यादा कम टाइम लगाऊंगी, फ़्लाइट से आऊँगी। और लड़कियों को फ़्लाइट का लालच देकर साथ में लेकर आई है ये, जो कि ये खुद अपने व्लॉग में ही बता रही है कि वो लोग तो आए इसी वजह से थे कि वापस में हम यहाँ से फ़्लाइट में जाएंगे। और ये फ़्लाइट का भी इसका कोरा नाटक था, वो क्यों था वो भी हम आपको डेफिनेटली बताएंगे, पॉडकास्ट को एंड तक सुनिएगा। अब देखो ये घर पे सो गई है, इसको कहा होगा जाओ चालू तुम जाओ आराम करो, तुम्हें नींद पूरी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तुम तो मेम साहब हो और काम मैं कर लूँगा। तो ये वहाँ पे चला गया। तो भाई तुम जो काम करने के लिए गए थे तो तुम वहाँ आदमियों के लिए ही तो करा सकते हो या वहाँ औरतों में भी करा सकते हो, जो पर्दे वाली औरतें होंगी, जो घर में पढ़ने वाली औरतें होंगी, वहाँ तो ये सारे काम औरतें ही कराती हैं ना, अड़ोस पड़ोस की हो गई, रिश्तेदारों की होगी, दूर की रिश्तेदारी हो गई, या फिर अगर ऐसे किसी की धी बेटी के घर में ऐसे बात हो जाती है तो मायके वाले होते हैं, भाभी होती हैं, माएँ होती हैं, चच्चियाँ होती हैं, ये सारी चीज़ों में उनकी हेल्प करा देती हैं।
नहीं ऐसा नहीं होगा, तुम जाओ तुम सो, मैं कर लूँगा। तो ये वही सारी चीज़ें निपटा के वहाँ से आया। कह रहे ना फातिहा भी हो गई है, मतलब फातिहा होती है असर के टाइम, मगरिब के टाइम। मगरिब का टाइम होता है मतलब साढ़े सात, या यूँ समझ लीजिए कि साढ़े छः बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक के बीच का टाइम है ना, उस टाइम पे ये सो के उठी है, यानी कि वो फातिहा दिला कर आया है और ये उठी है। यानी कि आप ये समझ लीजिए अगर वो दफीना कर कर आए हैं तो वो जोहर की नमाज़ के बाद दफीना कर कर आए होंगे, और जोहर की नमाज़ कितने बजे होती है, एक से डेढ़ बजे के बीच में। उसके बाद ये महारानी सोई है और सीधा असर के टाइम यानी कि सात से साढ़े सात के बीच में उठी है। इतना आराम किया इस महारानी ने। और जब आके फ़नी ने दिखाया कि ये सब सो रहे हैं और इसकी तो एक बार सुबह हो गई थी और एक बार इसकी दोबारा से सुबह हुई है, यानी कि अब इसकी मॉर्निंग हुई है, तो वहीं पर ही जो है ना वो उनकी भांजी और भांजे भी बैठे हुए हैं और वहीं पर सहर खड़ी हुई उन ब्लैंकेट की तह बना रही है, क्योंकि अब इनकी सास ससुर तो है नहीं, तो ये कहाँ पे सो रही है, ज़मीन पे बिछा के वहीं सो रही है, क्योंकि ऊपर महारानी से रुका नहीं जा रहा है, क्योंकि एसी वर्क अच्छी तरीके से नहीं कर रहा है। ये तो भाई है कि कहर तो बहुत ज़्यादा बरस रहा है, बस अल्लाह रहम करे, बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा। तो मे भी वहाँ पे हो सकता है मुंबई से ज़्यादा गर्मी है या ये सिर्फ इसका नाटक है, ये तो भाई मुझे नहीं पता, लेकिन गर्मी तो वाकई हर जगह बहुत ज़्यादा पड़ रही है। अब कल से अल्लाह का शुक्र है कि थोड़ी सी बूंदाबांदी हुई है, थोड़ी बारिश हुई है इधर दिल्ली वाले एरिया में, कुछ यूपी के एरिया में, तो उससे थोड़ी सी उन्नीस बीस की राहत मिली है। बाकी तो भाई बहुत बुरी तरह से कहर बरस रहा है। तो अब इससे ऊपर वहाँ रुका नहीं जा रहा, तो ये नीचे ही सो रही है, चाहे भले ही ज़मीन पे गद्दे बिछा कर या जो भी कुछ बिछा कर सो रही होगी, लेकिन ये वही फैल कर सो गई थी, क्योंकि नींद पूरी करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। ये कौन से टाइम के दो बता रही है भाई, मुझे एक बात बताइए, जब ये सवेरे आए हैं वहाँ से तो ये रात भर सोए नहीं है और फिर ये सुबह चले गए दफीना कराने के लिए, उसके बाद जोहर के टाइम पर वो रखे गए होंगे और फिर ये आके दिन में सो भी गई है, और जब ये सो गई है और उसके बावजूद भी सिर्फ अभी तक दो ही बज रहे हैं, क्लियरली झूठ बोल रही है, दो नहीं बज रहे हैं। अब बेचारी दुखड़ा रो रही है किस चीज़ का, इसलिए कि ऊपर का बहुत ज़्यादा गर्म रहता है क्योंकि वो पूरा गर्म रहता है और नीचे का फिर भी ठीक है क्योंकि ये कवर्ड रहता है, इसलिए यहाँ पर हम आराम से सोए थे। और वो रुखसाना बाजी आ गई हैं तो उनको कह रहे हैं, रुखसाना बाजी की तो देखो हालत ही ज़्यादा ख़राब है, तो उन्होंने बेचारी ने अपनी लैंग्वेज में बोला था कि टीन है वो बहुत ज़्यादा तप रही हैं। अब एक बात बताइए, जब इतनी ज़्यादा गर्मी है और कंक्रीट के घर में यानी कि लेंटर पड़े हुए घर में, ईंट पत्थर के बने हुए घर में इनको ठंड लग रही है और एसी प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, और जिनके घरों में टीन डली हुई है या सीमेंट की चादर डली हुई है, प्रॉपर लेंटर भी नहीं है, ये सोच कर देखिए उनके घर कितनी बुरी तरह से तप रहे होंगे, तो डेफिनेटली उनकी तो बुरी हालत होनी ही है ना। तो ऊपर से उनका मजाक उड़ाया, लेकिन फिर भी वो जो फरजाना बाजी जी है ना, वो बेचारी हंसती मुस्कुराती रहती है और हमेशा अपने काम में ही लगी रहती है और इनके लिए दुनिया भर की सेवा करती रहती है। तो फिर वो कह रहे हैं कि ये है तुम्हारे घर में, वो है तुम्हारे घर में, उन्होंने कहा हाँ पंखा है, ईंट लगी हुई है ना, तो कहते हैं एसी है तुम्हारे घर में, एसी लगवा दें तुम्हारे घर में। अब ये देखो मजाक उड़ाने वाली बात है, ये नीचा दिखाने वाली बात है, शर्म नहीं आई इनको ये बोलते हुए, जिनके घर में एक लेंटर नहीं है, एक टीन की शीट डली हुई है जिसके अंदर ही उन्होंने वो फ़ैन वगैरह लगा रखा है, तो सोच कर देखो उनकी क्या हालत होगी। तो उनको ये कह के जाता ना, पता है इसकी फ़नी की कितनी गंदी आदत है, ऐसे ही इसने क्या किया था, वो जो चूहिया है ना उसकी बेटी के साथ किया। जब उसको डॉक्टर ने मना किया कि बाहर की चीज़ें मत खाओ, उसके बावजूद भी उसको उठा के स्पेशली किंडर जॉय और उसको दे रहा था, तो उस बच्ची ने हाथ बढ़ाया और तब इसने मना किया, अच्छा अब भी लेगी। और यही सारे काम इसने जो ना इस फरजाना बाजी के साथ किए। एक जब उनको पता है कि उनके हालात क्या हैं, उनकी हालत ख़राब हो रही है, उसके बावजूद भी उनसे कह रहा है एसी लगवा दे तुम्हारे घर, तो कहती है बेचारी वो मेरी औकात के बाहर है। अब बताओ एक जेन्युइन आदमी और क्या ही जवाब देगा। शर्म नहीं आई इसको ये सब बोलते हुए? जब उन्होंने औकात की बात कही, नहीं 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 औकात नहीं, ऐसी बुरी बात नहीं करते। जब तुम गलत बातें कर रहे हो तब तुम्हें शर्म नहीं आई बोलते हुए, तो वो तो बेचारी सही बात कर रही है कि सच में मेरी औकात से बाहर है। जब मेरे घर में लेंटर नहीं है, कूलर नहीं है, मैं एसी कहाँ से लगा लूँगी। और एक बात है, चलिए हम आपको वो भी बता देते हैं। जब ये इनके घर पर गए थे तो वहाँ पर ये सारे घर को देख रही थी, व्लॉगिंग से शूट करती, भाई किसी का घर किस कंडीशन में पड़ा है, दिखाने लायक है नहीं है, किसी को एम्बेरसिंग फील हो रही हो, किसी कोई कंफर्टेबल होता है कोई नहीं होता, लेकिन ये कैमरा लेके हर जगह घुस जाती है। और जब उनके घर में गई थी ना तो वहाँ पर गैस का चूल्हा, एक चूल्हे पर बर्नर लगा हुआ था और एक चूल्हे पर बर्नर भी नहीं था, यानी कि एक जगह पे वो बर्नर जो जिसमें छेद होते हैं वो भी नहीं था, वो टूटा हुआ था। तो वो कह रही थी कि ये टूटा हुआ है, हमें टाइम नहीं मिल रहा है इसको बनवाने का और इसको अभी बनवाना है। अब वो टाइम नहीं मिल रहा है या बेचारी के पास वाकई में पैसे नहीं है उसको रिपेयर कराने के लिए। देखो एक स्क्रीनशॉट लगाया, स्क्रीन की तरफ देखिए। इनको शर्म नहीं आई ये सारी चीज़ें, ये उनके घर की इस तरह की कंडीशन दिखाते हुए। और ऐसा ही था तो मेरे ख्याल से तो इसको ना वहाँ से भागने की बजाय उसको एक गैस चूल्हा ही दिला दिया गया होता। पता नहीं, हो सकता है इतनी अकल है क्या नहीं है, ये दिलाए या ना देना है। जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि उसने दिखा दिया है और उसने शूट भी कर लिया है, तो डेफिनेटली कमेंट से बचने के लिए उसने दिला दिया होगा, और नहीं दिलाया तो बहुत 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 ज़्यादा बुरी औरत है। कूलर तुम लेकर गए अपनी वाहवाही के लिए, इसीलिए तुमने वहाँ पे रिकॉर्ड किया, दिखाया। तुम ये सारी चीज़ें चुपचाप भी तो कर सकते थे, जैसे कि तुम चुपचाप कहाँ गए थे फ़नी के दोस्त के यहाँ पे, लेकिन ना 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 ना, वहाँ इजाज़त नहीं होगी तो वहाँ सिंगल मूवमेंट भी रिकॉर्ड नहीं किया। बस ये बताया कि हम वहाँ जा रहे हैं, फिर एक टन एक म्यूज़िक लगाया, कट्टू अगले सीन में घर पर एक थैले में दिखाया, जिस थैले पर कुछ अली वली लिखा हुआ था, जिस पे वो कह रहे थे कि उनके बेटे का नाम भी है, तो हमने सोचा उन्होंने थैले प्रिंट करा रखे होंगे। तो अगले सीन में वो घर पर नजर आई, लेकिन वहाँ पर एक सिंगल सीन भी इसको शूट नहीं करने दिया गया। और जहाँ उसके लिए कूलर लेकर गई वहाँ पूरा शूट कर लिया। शर्म नहीं आती? मतलब इस्लाम में ये कहते हैं कि एक हाथ दो दूसरे हाथ को पता भी नहीं। इस्लाम में क्या, हर धर्म में, मैं सारे धर्म की बात ये करती हूँ क्योंकि मेरे बहुत सारे नॉन मुस्लिम फॉलोअर्स भी हैं जो कि मुझे इस बात के लिए अग्री करते हैं, बोलते हैं, क्योंकि वो ये कहते हैं कि कोई भी धर्म हो ना ही गलत चीज़ सिखाता है और ना ही गलत चीज़ को बर्दाश्त करना सिखाता है। गलत चीज़ के लिए आवाज़ उठाओ, फिर चाहे वो इस्लाम हो, चाहे वो, वो हिंदुत्व हो, चाहे वो कोई भी धर्म हो, और ना ही कोई भी धर्म गलत चीज़ सिखाता है। तो ये जो बात हो गई ना कि आप एक हाथ से दो दूसरे हाथ को पता भी ना चले, ये हर धर्म में होता है और हर धर्म के लोग इस बात को मानते हैं कि जो भी आप दान पुण्य करो वो बिल्कुल ऐसे शांत तरीके से करो, किसी को पता भी ना चले, क्योंकि वो तो सिर्फ उसके और ऊपर वाले के बीच की बात है, उसको क्या ही दिखाना और क्या ही रिकॉर्ड करना, सिर्फ अपनी वाहवाही के लिए। हाँ Chalu Appi ने ये करा, Chalu Appi तो महान है, माशाल्लाह Chalu Appi ये है। भाई तुम्हारा डाउनफॉल शुरू हो चुका है, तुम्हारी ज़िंदगी में शनि आ गया है, अब चाहे तुम कुछ भी कर लो अच्छा तो होने वाला है नहीं। कहता है बहुत गर्मी ज़्यादा हो गई, कुछ शरबत वरबत पिला दो मुझे। अच्छा भाई तुम कहीं के महाराज हो क्या? तुम यहाँ पे मौत में आए हो, पार्टी मनाने आए हो, डिस्को में आए हो, सेलिब्रेट करने आए हो, बता दो ना क्या करने आए हो। किसी भी एंगल से तो लगे कि हाँ तुम्हें थोड़ा भी दुख है और तुम यहाँ गमीने में आए हो, यानी कि जिस घर में मौत हो जाती है वहाँ पर जब होने के लिए जाते हैं तो उसको गमीने में जाने के लिए कहते हैं, यानी कि शोक मनाने के लिए। पूरे व्लॉग में इनकी हंसी नहीं रुक रही है कहीं पे, पूरे व्लॉग में की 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 की, ऊपर से उस चालू को ले आई, चालू जो है उसको ले आई है, वो जो मैडम का भी मुझे लग रहा है मैडम का रूप लेकर आ गई है, हर टाइम ही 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 ही। भाई बिना वजह की भी हंसना ना पागलपन की निशानी है, ज़बरदस्ती की मत हंसा करो इतना। तो वो वहाँ पे बैठ के बता रहा है, वो ब-, लड़का जो है जो बोल सुन नहीं सकता, वो बता रहा है इशारे से कि मैंने पिज़्ज़ा को देखा है, जब मैं पिज़्ज़ा जितना था तो पिज़्ज़ा बहुत मोटी हुआ करती थी और ऐसे ही घूमती रहती थी। तो अब इसको सबको बताना, ये सब करना, उस लड़की को एम्बेरसिंग फील कराना, अब इसका क्या मतलब है? वो भी किसी अनजान पर्सन से जिसको वो जानती भी ना हो, जबकि लगभग वो शायद उसी की एज का हो। और जिस दौरान चालू ये सब रिकॉर्ड कर रही थी और फनी नीचे लेटा हुआ था और कुर्सी पे वो बैठा हुआ था, तो जो दरवाज़ा है ना, दरवाज़ा एसी की वजह से बंद किया हुआ है और दरवाजे के पीछे खूंटी लगी हुई है और खूंटी पे टंगे हुए हैं कपड़े, तो कुछ लोअर है और मुझे लग रहा है कुछ एक शायद, शायद इनर वेयर भी है, जिसको वो उसने देख लिया और उसने कहा इसको अपने रुमाल से ढक दो। तो कहता है तो क्या हो गया इसको ढक दो, लोग पहनते नहीं है क्या? मतलब अब इतने बेशर्म हो गए कि उसको एक परसेंट शर्म आ गई है कि इसको ढक दो, दिखाना अच्छी बात नहीं है। और वो कह भी रही है कि नहीं तो दिखाना थोड़ी ना चाहिए। कह रहे तो क्या लोग पहनते नहीं है क्या? हाँ भाई दिखाओ ना, तुम, तुम खुल के दिखाओ। अब बताता है कि हम लस्सी पीने के लिए गए थे क्योंकि हमें प्यास लग रही थी। तो अब हमारी Chalu Appi कह रही है, Chalu Appi तो एक्चुअली हमारी है, फनी की तो सिर्फ चालू है। तो चालू ने कहा है कि बाजी के घर पर भी जो ना लस्सी भिजवा दो क्योंकि वहाँ पर भी बहुत सारे लोग हैं। तो thank you भी बोल दिया। देखो अरे बाप रे, मतलब फटाक से thank you बोल दिया कि मेरी बीवी खर्चा कर रही है मेरी बाजी के लिए। ओ my God, कितनी महान बन गई फनी की नज़र में, कितनी ज़्यादा शर्म आनी चाहिए। जितना तुम ये कर रहे हो ना उससे मच बेटर है कि चाहे तुम एक पैसा खर्च मत करो, लेकिन वहाँ पर अपना वक्त दो, क्योंकि वो जो वक्त है ना वो तुम्हारे पैसे से ज़्यादा कीमती है। उस वक्त पर तुम्हें अपनी बाजी के साथ रहना व्लॉगिंग छोड़कर, लेकिन तुम तो सब कुछ लस्सी लाना, दिखाना, ये बताना, जताना, शूट करना, ये सब पैसा कमाने के लिए तो कर रही हो। और अगर बाजी के पास जाओगी और व्लॉगिंग नहीं करोगी तो ये सब तो होने वाला नहीं है। तो तुम्हें जिसमें फ़ायदा लग रहा है तुम वो करती हो। और वैसे भी बाजी से तुम्हें कुछ खास लेना देना है नहीं, क्योंकि वो तुम्हें खास पसंद करती नहीं है। और मैं लस्सी देकर आ रहा हूँ। उसके बाद जो हमने आज किसी को खुशी देने का एक वायदा किया है जिसमें चालू और मेरी की मर्जी है और हम इसमें खुशी देंगे, और वो खुशी वही है। मतलब पहले तो ये है कि तुम लोग तैयार हो जाओ। और देखो घ-, अभी घड़ी में हो रहे सवा तीन, अब ये कौन से दिन के सवा तीन है, कौन से टाइम की सो के उठ गई है, कौन से टाइम की इसने नींद निकाली है, कौन से टाइम की वो फातिया करा के आया? और फातिया दिन में होती नहीं है क्योंकि फातिया तो शाम को होती है, तो ये फातिया किस टाइम की करा कर आए हैं भाई, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा। गमछा पहना हुआ है, गमछे से मुंह ढका हुआ है, धीरे धीरे बोल रहा है इशारेबाजी कर करके। फ्रेंड्स हम आ गए हैं यहाँ पे, लेकिन ना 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 ना, यहाँ दुनिया देख ले, चाहे लोग मजाक उड़ाएं, क्योंकि लोग मजाक ही उड़ाते हैं इसका, इसको वहाँ पे कोई अच्छा नहीं कहता, सब मजाक ही उड़ा कर चलते हैं, पीठ पीछे सब बातें करते हैं। और वहाँ व्लॉगिंग करते हुए भाई साहब जो है शूट कर रहे हैं, क्योंकि मैडम का हुक्म था कि तुम वहाँ लस्सी लेकर जा रहे हो, मेरे पैसे तो खर्च हो रहे हैं, लेकिन मुझे उसका कंटेंट पूरा चाहिए, यानी कि पूरा शूट करके लेकर आना, हाँ जो तुम लेकर आ रहे हो, क्योंकि पता तो चलना चाहिए ना लोगों को मैं कितनी पैसे वाली हूँ, मैंने वहाँ पर लस्सी भिजवाई है, भले वो दस रुपये गिलास हो या बीस रुपये गिलास हो, क्योंकि बीस रुपये से कम का तो गिलास आता ही नहीं है लस्सी का। अब फ्रेंड्स कल से बिल्कुल बाहर ही नहीं निकले, अब हम बाहर निकल रहे हैं और हम घुमा के लेकर आते हैं, क्योंकि पिज़्ज़ा तो यहाँ पे पहली बार आई है, तो चलो गलियारे के चक्कर काटते फिरते हैं। और सारे हमें तो शर्म लिहाज है नहीं, क्योंकि अब हम यहाँ की बेटी नहीं बहू भी हैं, तो हम कम से कम बहू की तरह तो रहें। अगर हमारी सास घर पर नहीं है, पर नहीं, हम तो वहाँ पर ना सारे में मुँह खोल के ऐसे ही घूमते फिरेंगे सब जगह पे मुँह उठाते हुए, चाहे लोग हमें पसंद करें या ना करें, या हमारे पीठ पीछे हमें हमारी कितनी भी बुराइयाँ करें, क्योंकि तुमने जैसे कांड कर रखे हैं ना तो तुम्हारी पीठ पीछे बुराई ही होती है वहाँ पर। पिज़्ज़ा को उसकी दादी से मिला कर लेके जाना और मेहर को क्या कराना है वो बता देंगे हम आपको। वैसे तो वो जो है प्लॉट भी दिखाना है इनको, क्योंकि हमने जो प्लॉट लिया ना वो भी तो दिखाना है ना, क्योंकि ये दिखाना है कि हमने कमा कमा के कितनी बिल्डिंग खड़ी कर ली है, कितना हमने प्रॉपर्टी बनानी है। तो फ्रेंड्स तुमको भी यही करना है, है ना, है ना पिज़्ज़ा, तुम भी यही करना, पढ़ाई लिखाई मत करना, क्योंकि मैंने भी नहीं किया है, मैंने बीसीए थोड़ी ना किया, मैंने तो झूठ बोला है। सच बताओ ना चालू पे तुमने क्या किया है, बीसीए किया है या कुछ और किया है। फनी बाबू बताते हैं कि फ्रेंड्स मेरी हालत इसलिए ऐसी हो रही है क्योंकि मैं नहाने के लिए गया था, पानी बहुत ज़्यादा तेज़ था, इतना ज़्यादा गर्म था, अगर मैं अपने ऊपर डाल देता तो मैं जल जाता, और अगर मैं जल जाता तो फिर मैंने इसलिए नहाया नहीं, मैंने सोचा ऐसे रहने दूँ। तो देखो दफीना कर कर आए हैं ये, फातिया वातिया सब कुछ करा के, लेकिन उसके बाद आकर नहाना ज़रूरी नहीं समझा। अगर इनमें थोड़ी भी अकल होती तो जब ये घर से बाहर गया था लस्सी वस्सी सब कुछ देने, तो ये फ़ोन करके बोल सकता था, या chalu appi को इतनी तमीज़ होनी चाहिए थी कि वो इनके लिए टब भर कर रख ले, वो थोड़ी देर में नॉर्मल हो जाता पानी और उससे बड़े आराम से नहाया जा सकता था, क्योंकि टैप में जो पानी होता है, टंकियों में जो पानी होता है वो गर्म हो जाता है, लेकिन अगर आप उसको भर कर रख लेते हो तो वो थोड़ी देर में ही नॉर्मल हो जाता है और घंटे भर में आप उसमें नहा सकते हो टब भर कर। पर नहीं, ना नहाना गवारा समझेंगे, पर हम अकल यूज़ नहीं करेंगे कि पानी को हम भर कर रख लेते और बिना नहाए हम दफीना कर कर आए थे और हम ऐसे ही घूमेंगे उन कपड़ों में। ओ my God. और फिर कहती है पानी इतना इतना ज़्यादा गर्म आता है, तो वो सहर कह रही है हाँ प-, गर्म पानी से तो नहाया था हमने, तो कह रही है मैंने आधा नहाया था। आधा कैसे नहाते हैं भाई और पूरा कैसे नहाते हैं? और नहाते हैं तो पूरा ही नहाते हैं, आधा कैसे नहाते हैं? क्या आधी बॉडी पे पानी डाला था, पूरी बॉडी पे पानी डाला था?
बताओ ना Chalu Appi आधा कैसे नहाते हैं। और सबसे पहले प्लॉट पे चलते हैं, वहाँ पिज़्ज़ा को अपना प्लॉट दिखा देते हैं और शहर के अब्बा भी वहाँ पे मिल जाएंगे। और मैं ये भी दिखा दूंगी, मुझे ये दिखाने का मौका मिल जाएगा कि शहर के अब्बा को मैं कितने अंगूठे के नीचे दबा कर रखती हूँ और उनको मैंने नौकर बना के रख रखा है। अगर आप बहुत ही ध्यान से वहाँ पे सुनेंगे ना तो वहाँ पे जो वो चेयर पड़ी हुई है, जो लोहे की स्टील की चेयर है, उन पर वो पेंट भी वो खुद ही कर रहे हैं और उसके बाद वो बुनवाई जाएंगी, बैत से बुनवाई जाएंगी और फिर वो चेयर तैयार हो जाएंगी वहाँ पर बैठने के लिए। अब मुझे नहीं पता कि वो पुरानी चेयर ली गई हैं या फिर वो लोहे की चेयर ली गई थी जिन पे जंग लग रहा था, तो वो ऑलरेडी पेंटेड आती हैं और फिर या फिर आपको वो बुनी हुई भी मिल जाती हैं। पर नहीं, वो जो पेंट है अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो अगर आप सबटाइटल ऑन कर लेंगे तो जब शहर के अब्बू बोल रहे थे ना तब आपको समझ में आएगा कि वो पेंट के बारे में कुछ बता रहे थे। और वहाँ ध्यान से देखेंगे तो वो जो चेयर के फ्रेम रखे हुए थे उस कमरे में, वहाँ पर एक पेंट का डब्बा भी रखा हुआ था और वो पेंट हुई भी रखी थी, वो जो चेयर की फ्रेम थी। और फ्रेंड्स बहुत सारे वैलिड पॉइंट बाकी हैं तो बहुत सारे पॉइंट मैं कवर करूँगी एक एक करके बहुत ही मज़ेदार तरीके से। सो प्लीज़ उसको बिल्कुल सुनिएगा। और अभी के लिए मैं यहीं आपसे इजाज़त चाहूँगी। video पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और अपने पॉइंट ऑफ व्यू मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। इस video को यहीं एंड करते हैं। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़। और हाँ, नेक्स्ट पार्ट इसका बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। Bye bye.